प्रदेश सरकार ने बढ़ते कोरोना संक्रमण के मद्दे नजर गणेश उत्सव, जन्मास्चमी और महर्रम आदी जैसे त्योहार सार्वजनिक रूप से मनाने पर रोक लगा दी है तो वहीं विधायक रमेश मैंदूला ने इस मामले को लेकर जिला कलेक्टर से चर्चा करनी की बात कही है देखिए एरपोर्ट प्रदेश में कोवीट संक्रमण को देखते हुए आगामी गडेश उत्सव, महर्रम, जन्मास्चमी आदी त्योहार सार्वजनिक रूप से नहीं मनाये जा सकेंगे गडिश प्रतिमाय सारवजनिक रूप से स्थापित नहीं की जा सकेंगी तथा जन्मास्चमी एवं महरम पर जुलुस वताज ये नहीं निकाले जा सकेंगे प्रदेश सरकार ने एडवाईजरी जारी की है तियोहार घर में ही मनाए लेकिन तियोहारों उत्सवों की नगरी में आवाज उठने लगी है कि पांडालों में केवल पुजारी को पूजा अर्चना करने की छूट मिले यही नहीं शहर में निकलने वाली प्रसिद्ध जांकियों को भी सांकितिक रूप से निकलने की अनुमती मिले कि चाहे मुहरम हो जनमाश्मी हो गरेश उत्सव हो किसी प्रकार का भी धर्मिक तेवहार जुलूस ये गैधरिंग नहीं हो सकती है दर असल ये मांग इंदॉर की सियासत के दादा दयालू यानि इंदॉर दोसे विधायक रमेश मेंडोला की है उन्होंने शहर की संस्कृति का हवाला देते हुए जिला कलेक्टर मनीश सिंग से चर्चा करने की बात कही है आपको बताते हैं कि इन दोर में गणेश उत्सव और जन्मास्चमी को लेकर खासा उत्साहत देखने को मिलता है तो वहीं शहर में अनन्द चत्रदर्शी पर निकलने वाली जहांकियों की दश्को पुरानी परंपरा है लिहासा विधायक रमेश मेंदोला ने अपनी ही सरकार के आदेश पर एक बार फिर पुनर वचार करने की बात कही है युर रपोर्ट, MPनूस, और